नमस्कार, next9news nation में आप सभी का स्वागत। मैं आपके साथ शशांक उपाध्याय। तो उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आ रहे हैं, इस बार चुनावों में owesi की मौजूदगी खास चर्चा का विषय बनी हुई है। ऑल इंडियन मुस्लिम इत्तेहादुल मुस्लिम के अध्यक्ष और हैदराबाद के सांसद असदुद्दीन owesi ने यूपी के विधानसभा चुनाव के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। मुस्लिम वोटों के सहारे यूपी विधानसभा में एंट्री का ख्वाब देख रहे owesi के साथ साथ विवाद भी चल रहे हैं। दरअसल एआईएमआईएम के पोस्टरों में अयोध्या को फैजाबाद लिखने के विवाद ठंडा ही नहीं पड़ा था कि अब उनके साथ एक और विवाद जुड़ गया। बुधवार को उनकी संभल यात्रा से जुड़ा एक पोस्टर बड़ी ही तेजी से वायरल हुआ, जिसमें उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने संभल को गाजियों की धरती बताया। वहीं बीजेपी ने संभल को गाजियों की धरती कहे जाने पर सख्त ऐतराज जताया है। पार्टी नेताओं का कहना है कि owesi और उनकी पार्टी इस तरह की पोस्टरबाजी से प्रदेश का माहौल बिगाड़ना चाहती है और सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के बल पर चुनाव जीतना चाहती है। उत्तर प्रदेश बीजेपी के वरिष्ठ प्रवक्ता हरीश चंद्र श्रीवास्तव ने कहा, संभल को गाजियों की धरती बताना का मकसद साफ है कि वह धार्मिक आधार पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ध्रुवीकरण करना चाहते हैं, इसी का उनको लाभ मिलेगा। संभल कभी गाजियों की धरती नहीं रहा, बल्कि इसका अपना एक पौराणिक महत्व रहा है। पुराणों में कलयुग में भगवान श्री हरिविष्णु के दशम और अंतिम अवतार श्री कल्कि के संभल में होने का भी जिक्र मिलता है। owesi जैसों को यह समझना चाहिए कि शब्दों की बाजीगरी से किसी शहर की पहचान को वह नहीं बदल सकते। चलिए, इस पूरे विवाद के बीच यह जानना दिलचस्प हो जाता है कि आखिर संभल का सही इतिहास क्या है, संभल का पौराणिक महत्व क्या है, गाजी का मतलब क्या है, और सबसे ज़रूरी कि असदुद्दीन owesi की पार्टी ने संभल को गाजियों की धरती कहकर संबोधित क्यों किया। इन सवालों के जवाब जानने के लिए हमें इतिहास को करीब से, मतलब 250 साल पीछे जाना होगा। 5वीं शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान संभल पांचाल शासकों का गढ़ था और बाद में सम्राट अशोक के साम्राज्य का हिस्सा बन गया। अशोक के बाद संभल पर कई शासकों ने शासन रहा। 12वीं शताब्दी के दौरान दिल्ली के अंतिम हिंदू शासक पृथ्वीराज चौहान के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने यहाँ दो भयंकर युद्ध किए थे। दोनों गाजी सैयद सालार मसूद के खिलाफ लड़े गए थे। सैयद सालार मसूद गजनी साम्राज्य के शासक महमूद गजनी का भतीजा था। चौहान ने पहले युद्ध में तो जीत हासिल की, मगर दूसरे युद्ध में उन्हें हार का सामना करना पड़ा। हालांकि इस तथ्य को साबित करने के लिए कोई भी सबूत नहीं है और इसे एक, एक तरह से झूठी अफवाह भी कहा जाता है। दिल्ली से करीब होने के चलते संभल हमेशा से ही दिल्ली में बैठे शासकों के लिए बेहद महत्वपूर्ण रहा है। चौदहवीं शताब्दी में दिल्ली के पहले मुस्लिम सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक ने संभल पर कब्जा कर लिया और इसे अपना साम्राज्य में शामिल कर लिया। इसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने संभल पर छापा मारा, क्योंकि वहां के हिंदू शासकों में से उसकी सेना में कई सैनिकों की हत्या के लिए जिम्मेदार था। इस कार्रवाई के बाद तुगलक ने संभल में एक मुस्लिम शासक का स्थापना किया और सभी हिंदू शासकों को हराकर उन्हें जीवन भर के लिए गुलाम बना लिया। लोधी साम्राज्य के दूसरे शासक सिकंदर लोधी ने तो संभल को अपने विशाल साम्राज्य की राजधानियों में से एक घोषित कर दिया था और संभल लंबे वर्षों तक इसी तरह लोधी साम्राज्य की राजधानी रहा। इसके बाद देश में मुगल आए। पहले मुगल शासक बाबर ने संभल में पहली बाबरी मस्जिद का निर्माण किया, जिसे आज तक एक ऐतिहासिक स्मारक माना जाता है। बाद में उसने अपने बेटे हुमायूं को संभल का गवर्नर बना दिया और हुमायूं ने बदले में अपने बेटे अकबर को शासन सौंप दिया। कहा जाता है कि संभल अकबर के शासन में फला फूला, लेकिन शाहजहां के हाथ में संभल की सत्ता जाने के बाद इस शहर की लोकप्रियता में काफ़ी गिरावट आ गई। इतना सब जानने के बाद मन में अब ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर जो संभल आज यूपी का एक छोटा सा जिला है, वह मुस्लिम शासकों को इतना प्रिय क्यों था? दरअसल सबसे पहले गाजी का अर्थ जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी होगा। गाजी मतलब धर्म योद्धा, ऐसे लोग जिन्होंने अपनी धर्म ध्वजा लहराने के लिए युद्ध किया हो। संभल का इलाका एक बेहद ही स्ट्रेटेजिक और महत्वपूर्ण जगह थी। यहाँ से कोई भी शासक पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश पर शासन कर सकता था। वेस्टर्न यूपी दोआब का क्षेत्र है और बहुत ही उपजाऊ है, इसलिए दिल्ली में बैठे शासक के लिए यह इलाका इकोनॉमी का बहुत बड़ा स्रोत था। संभल में स्थित जामा मस्जिद को केंद्र बनाकर मुस्लिम शासकों ने बहुत तेजी से धर्म परिवर्तन किया। संभल एक तरफ से धर्मांतरण का सबसे प्रमुख केंद्र रहा, इसलिए आज भी कई मुस्लिम लीडर इसे गाजियों की धरती कहते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि उन्होंने और उनके पूर्वजों ने यहाँ धर्म की लड़ाई जीती। संभल और आसपास के इलाकों में धर्म की लड़ाई जीतने का असर था कि मुस्लिम शासक वेस्टर्न उत्तर प्रदेश और काफ़ी हद तक उत्तर भारत पर लंबे समय तक शासन करने में सफल रहे थे। यही धर्मांतरण वाला कार्ड दक्षिण भारत में नहीं कामयाब हो रहा था, इसलिए अकबर समेत मुस्लिम शासक सीधे तौर पर वहां शासन नहीं कर पाए। इसके उलट संभल में उन्होंने मजबूती से अपने पांव जमाए और पूरे वेस्टर्न यूपी को इस्लामिक रंग में रंग दिया। संभल का इस्लामिक हिस्ट्री के बहुत प्रभाव है। वह मानते हैं कि संभल का इस्लाम के प्रचार में अहम योगदान है। इसी को केंद्र बनाकर पश्चिमी यूपी की जितनी प्रभावशाली जातियां थीं, उनको इस्लाम में धर्मांतरण कराया जा रहा था। उन्होंने कहा, इसलिए ताकत और तलवार के दम पर किए गए धर्मांतरण को धर्मयुद्ध बोलना कतई सही नहीं है। जो एक जीत के तौर पर देखते हैं, उन्हें अपने एजेंडे हैं और आम लोगों को उनसे दूर रहना चाहिए। देश में लोकतंत्र है और हमें उसका सम्मान करना चाहिए।
संभल का जो भी इतिहास रहा हो, मगर आज उसे गाजियों की धरती कहना लोगों को बरगलाने की एक कोशिश है और कुछ नहीं। इतिहास के अलावा पुराणों में भी संभल का एक विशेष स्थान है। बता दें, कलयुग में भगवान श्री हरि विष्णु के दसवें और अंतिम अवतार श्री कल्कि के संभल में होने का जिक्र मिलता है। पुराणों में भगवान के श्री कल्कि अवतार का संभल के एक ब्राह्मण परिवार में होना बताया गया है, जिसका जिक्र सिखों के दसवें गुरु श्री गुरु गोविंद सिंह ने भी दशम ग्रंथ में किया है। संभल में कल्कि पीठ भी स्थापित है और हर साल श्री कल्कि महोत्सव का आयोजन किया जाता है। संभल की पौराणिक महत्वता को देखते हुए महारानी अहिल्याबाई होलकर ने भी उत्तर प्रदेश के संभल को मान्यता दी और कल्कि विष्णु मंदिर बनवाया। तो ये थी आज की हमारी रिपोर्ट, जिसमें हमने बताया कि ये विवाद असदुद्दीन Owesi के द्वारा संभल में चलाया जा रहा है, इसकी बारीकी से जानकारी क्या है, जो जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी था। ऐसी ही दिलचस्प खबर हम आपके लिए लगातार लेके आते रहेंगे। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Next9news nation।